हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत हमारे चैनल पे। चलिए शुरू करते हैं। वह उजाले में तो नज़र आती है, परंतु अंधेरे में दिखाई नहीं पड़ती। बताओ ऐसा क्या है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है परछाई। जी हाँ दोस्तों, परछाई। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। सर्वेश के पिता के चार बच्चे हैं, सुरेश, रमेश और गणेश। चौथे का नाम बताइए। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है चौथे का नाम सर्वेश है, क्योंकि सर्वेश के पिता के पुत्रों की बात हो रही है, जिसमें से सर्वेश एक है। जी हाँ दोस्तों, आपने क्या सोचा था जरूर बताएं हमें कमेंट बॉक्स में। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। बहुत ही इंटरेस्टिंग पहेली है। ऐसी क्या चीज़ है जो जागे रहने पर ऊपर रहती है, सो जाने पर गिर जाती है? बताओ ऐसी कौन सी चीज़ है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है हमारी पलकें। जी हाँ दोस्तों, जो जागे रहने पर खुली रहती है, सो जाने पर बंद हो जाती हैं। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगली पहेली की तरफ। ये भी बहुत मज़ेदार पहेली है। ऐसी क्या चीज़ है जो पति अपनी पत्नी को दे सकता है किंतु पत्नी अपने पति को नहीं दे सकती? बताओ ऐसी क्या चीज़ है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है उपनाम या सरनेम। जी हाँ दोस्तों, आपने क्या सोचा था जरूर बताएं हमें कमेंट बॉक्स में। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगली पहेली की तरफ। ये भी बहुत मज़ेदार पहेली है। ऐसी क्या चीज़ है जो जून में होती है, दिसंबर में नहीं, आग में होती है लेकिन पानी में नहीं? बताओ। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है गर्मी। जी हाँ दोस्तों, आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और इंटरेस्टिंग पहेली की तरफ। ऐसा कौन सा जीव है जो जीभ से नहीं अपने पैरों से स्वाद लेता है? बताओ ऐसा कौन सा जीव है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है तितली। जी हाँ दोस्तों, तितली एक ऐसा जीव है जो अपने पैरों से स्वाद लेता है। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। कौन से देश में सूरज आधी रात को भी चमकता है? बताओ ऐसा कौन सा देश है?
टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है नॉर्वे देश। जी हाँ दोस्तों, नॉर्वे एक ऐसा देश है जहाँ रात को भी सूरज निकलता है। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और मज़ेदार पहेली की तरफ। ऐसी क्या चीज़ है जो बांटने पर बढ़ती जाती है? बताओ ऐसी कौन सी चीज़ है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है ज्ञान। जी हाँ दोस्तों, ज्ञान ही एक ऐसी चीज़ है जिसको जितना बांटोगे उतना बढ़ता जाएगा। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगले पहेली की तरफ। ऐसा कौन सा शहर है जिसे हम खा सकते हैं? बताओ ऐसा कौन सा शहर है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है शिमला मिर्च। जी हाँ दोस्तों, जिसमें से शिमला एक शहर का नाम है। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगली पहेली की तरफ। वह कौन है जो आपकी नाक पर बैठकर आपके कान पकड़ता है? बताओ वह कौन है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है चश्मा। जी हाँ दोस्तों, चश्मा। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अगली पहेली की तरफ। उसका नाम बताइए जिसको पीटने पर लोगों को बहुत मज़ा आता है। बताओ उसका क्या नाम है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है ढोलक। जी हाँ दोस्तों, ढोलक। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और मज़ेदार पहेली की तरफ। ऐसा कौन सा बैग है जो सिर्फ भीगने पर ही काम आता है? बताओ। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है टी बैग। जी हाँ दोस्तों, टी बैग। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं। अगली पहेली बहुत ही मज़ेदार पहेली है। शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा चमकता है? बताओ शरीर का ऐसा कौन सा अंग है? टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है आँख। जी हाँ दोस्तों, आँख। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं एक और पहेली की तरफ। अगर आपके पास दो गाय और चार बकरी है तो आपके पास कुल कितने पैर हैं? बताओ, बहुत इंटरेस्टिंग पहेली है।
टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है दो पैर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपके पैर की बात हो रही है, ना कि बकरी और गाय की। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। बहुत मज़ेदार पहेली है। ऐसा कौन सी चीज़ है जिसके पास गला है पर सर नहीं, बाहें हैं पर हाथ नहीं, बताओ। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है शर्ट। जी हाँ दोस्तों, शर्ट। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। ज़मीन में मरा दबा दो, जिंदा होकर बाहर आऊँगा, बताओ मैं कौन हूँ। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है बीज। जी हाँ दोस्तों, बीज। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं हमें कमेंट बॉक्स में। चलिए दोस्तों, बढ़ते अगली पहेली की तरफ। मज़ेदार पहेली है। पहले मुर्गी आई या फिर अंडा, बताओ। अगर आपको इसका जवाब मालूम है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। टाइम अप गाइस, वैज्ञानिकों का कहना है कि पहले मुर्गी आई फिर उसके बाद अंडा आया। जी हाँ दोस्तों, आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज की आखिरी पहेली की तरफ। कान है पर बहरी हूँ, मुंह है पर मौन हूँ, आंखें हैं पर अंधी हूँ, बताओ मैं कौन हूँ। सोचो जरा। टाइम अप गाइस, इसका सही जवाब है गुड़िया। जी हाँ दोस्तों, गुड़िया। आपने क्या सोचा था ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।